एक सीकर ने पूछा है मेरी फैमिली नार्सिसिस्टिक है उसमें कोई भी ऐसा नहीं है जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू या मेरा पक्ट समझ सके या मेरी सिचुएशन को समझ सके इसके कारण मेरी लाइफ पहुती डिससेटिसफाइड या असंतोष से बरी होई है यह डिससेट को आपकी समझ नहीं पाता आपके पक्च को नहीं समझ पाता है आपकी परिस्तिती को सुईकार नहीं कर पाता है तो इससे निश्चित रूप से डिससटिसफाइड पैदा होगा और यह हम सब की इमोशनल नीड होती है कि हमारे पॉइंट ऑफ व्यू को जो लोग हमारे नि प्रोकेट करें हमारी परिस्तिती को समझें तो ताधारन भाषा में अगर हम कहें तो हम सब के अंदर यह डिजायर होती है कि हमें समझा जाए हमें रिलेशन्शिप में हमारी बात को लोग समझें हमारी स्थिती को लोग समझें हमारे पक्ष को लोग समझें हमारे इसलिए अगर हमारी इस नीड को हमारी ये नीड पूरा नहीं हो पाती है अगर तो हमारे अंदर एक emotional dissatisfaction पैदा हो जाता है और हम उसकी emotional dissatisfaction पैदा होने के बाद बहुत ही ऐसा लगता है जिसे की जीवन में कोई परपस ही नहीं है और संतोष के साथ जीवन जीने लग जाते हैं जीवन में किसी भी प्रकार की कोई फ्रेशनेस नहीं रह जाती है और जीवन का जो उद्देश है ऐसा लगता है कि जीने का उद्देश ही कतम हो गया हो तो यह बहुत ही important है कि हमें समझा जाए in fact empathy का और कोई मतलब ही नहीं होता empathy का तो वास्तविक मतलब यही है कि आप दूसरे की feelings को दूसरे की situation को दूसरे के point of view को समझें तो जब एक relationship empathetic होती है तो उसमें क्या होता है उसमें दूसरा विक्ति जो है वो आपके पक्ष को समझता है आपकी feelings को समझता है लेकिन अगर मान दीजिए कि relationship narcissistic है तो फिर narcissistic relationship में तो हम सब जानते हैं कि empathy नहीं होती है तो empathy नहीं होने का वास्तिक मतलब क्या है तो इसका मतलब यह है कि narcissist जो है वो आपके point of view को नहीं समझ पाएगा narcissist आपकी परिस्तिती को नहीं समझ पाएगा narcissist आपकी situation को आपकी इस तरीके की difficulty में जी रहे है उसको acknowledge नहीं करेगा तो आपके साथ problem यह है कि चुकि आप narcissistic framework में narcissistic environment में रह रहे हैं तो इसलिए वहाँ पे empathy है absent और जहाँ पे empathy है ही नहीं वहाँ पे आप यह उम्मीद कर रहे हैं कि आपको समझा जा सके वहाँ पे आपको नहीं समझा जा सकेगा इस बात को आपको ठीक से समझना होगा याद रखिए हम सब क्यों defensive होते हैं हम सब क्यों अपनी बात को बहुत ज़्यादा explain करते हैं दूसरे के सामने हम सब क्यों justify करते हैं दूसरे के सामने अपनी बात को अपने पक्च को क्योंकि ऐसा करके हम अपने आपको दूसरे को समझाना चाहते हैं अब बताइए चूकि नर्सिस्ट के अंदर empathy होती ही नहीं है तो आपके explain करने का आपके justify करने का आपके रोने धोने का चिलाने का उसके उपर क्या असर पड़ेगा कोई असर नहीं पड़ेगा क्योंकि उसके अंदर empathy ही नहीं इसलिए नर्सिस्ट के सामने आपने पक्च को explain करना नर्सिस्ट के सामने justify करना इसके कोई बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है और नर्सिस्ट in fact तो ऐसा करता है कि अपने अंदर जो उसके अंदर empathy नहीं है उस empathy ना होने की को भी एक गुण मानता है और उसके थुरू वो manipulate करता है relationship में power dynamics को अपने हाथ में लेने की कोशिस करता है यानि सरल शब्दों में कहा जा है तो relationship को नियंतरित करने की कोशिस करता है relationship को control करने की कोशिस करता है अब मान लिजे कि आप narcissist को ये समझाने की कोशिस कर रहे है कि वो आपके पक्ष को समझे आपके point of view को समझे और narcissist ये कह रहा है कि इसके लिए तो मुझे अपने दिमाग को transplant करवाना पड़ेगा तभी मैं तुमारा point of view समझ भाऊंगा क्योंकि किसी भी intelligent दिमाग से तो ये तुमारे point of view को नहीं समझा जा सकता है जो तुम समझाना चाहते हो तो इसका मतलब क्या हुआ कि उसने ना सिर्फ आपके point of view को समझा नहीं बलकि अब आपके point of view का वो मजाग भी उड़ा रहा है तो इस प्रकार जब हम दूसरे के point of view को समझते नहीं है और ना सिर्फ नहीं समझते हैं बलकि उसका मजाग भी उड़ाते है तो इससे हम कहते हैं emotional abuse या emotional manipulation narcissistic terminology में तो इससे gas lighting भी कहा जाता है क्योंकि इससे तो व्यक्ति अपनी reality को ही प्रस्ट में करने लग जाता है अपनी reality को ही शक्त में देखने लग जाता है कि क्या मेरे emotions और मेरे point of view के अंदर मेरे पक्ष के अंदर ऐसी कुछ चीज है भी जिसके उपर दूसरे लोग विचार करें तो इससे वो अपनी reality को ही distrust के साथ व्यक्ति देखने लग जाता है तो आपको सबसे पहला काम तो यह करना पड़ेगा कि आपको यह समझना होगा कि narcissist के अंदर empathy नहीं होती है इसलिए आपका explain करना उसके सामने justify करना अपने आपको समझे जाने के लिए प्रियास करना बार बार और उससे शिकायत करना यह सब गयर जरूरी है ऐसा करके आप अपनी emotional need को या ऐसा करके आप अपनी emotional energy को waste कर रहे हैं तो सबसे पहले जो आपकी energy leak हो रही है narcissist के दुआरा अपने point of view को उसे समझाने में उस energy leak को सबसे पहले रोकिए उस emotional energy को आप preserve कीजिए उसको sun रक्षित कीजिए उसको leak होने से बंद कीजिए तो सबसे पहले तो narcissist से आप empathy की उमीद ना कीजिए और मैं तो आपसे यह कहूँगा कि बहुत ज़्यादा किसी से भी यह उमीद ना करें कि वो आपको समझेगा क्योंकि सबका जीवन में एक अलग युद्ध है और व्यक्ति अपना अलग युद्ध लड़ रहा है तो क्या आपके point of view को समझ पाएगा तो अगर कोई व्यक्ति ऐसा करे कि स्वयम की का दूसरे के द्वारा समझे जाने की की इक्षा को ही तिरोहित कर दे उसी इक्षा से ही मुक्ति पाले तो मैं कहूंगा इससे ज़्यादा बड़ा वैराग्य कुछ नहीं हो सकता तो आप भी अपनी इस इक्षा को त्याग दीजिए कि आपके अंदर की feelings को दूसरा समझे आपकी situation को समझे तो आप काफी अपनी emotional energy बचा सकेंगे और अगर इस तरीके का वैराग्य आप नहीं प्राप्त कर सकते हैं आपको लगता है कि cutting है तो at least कहां पर अपनी feelings को validate कराना है कहां पर अपने पक्ष को रखना है कहां पर अपने point of view को बताना है उसको सही जगह को चुनिए सही field को चुनिए तो आपके ऐसे relatives ऐसे friends जो कि आपके पक्ष को समझ सकते हैं आपके point of view को समझ सकते हैं आपकी feelings को validate कर सकते हैं उनके पास जाईए उनसे आप अपनी बात बताईए उनसे अपने दिल का दर्द बताईए लेकिन जो लोग ऐसा नहीं कर सकते हैं उनके सामने unnecessary उनको बदलने की कोशिस मत कीजिए कि वो आपको आप उनको बदल पाएंगे उनके अंदर empathy आप पैदा कर पाएंगे तो और ज्यादा emotional abuse आपको महसूस होगी विसले दूसरे को बदलने की बजाए दूसरे के अंदर empathy पैदा करने की बजाए बेहतर ये होगा कि आप उनसे अपने स्वयम को समझे जाने की जो इक्षा है आपके अंदर उसी को ही तिरोहित कर दे उसी से मुक्ति पाले उसी के प्रति वैरा अग्यधारन कर ले उसी के प्रति रेननशियेट हो जाए वो डिजायर ही चोड़ने कि वो आपको समझें बजाए इसके कि आप उनके अंदर empathy पैदा करने की कोशिस करें तो इस परकार आप एक acceptance से जी पाएंगे और इसी acceptance से healing शुरू होती है जैसे आपने पुझा कि इस dissatisfaction से कैसे healing होगी इस dissatisfaction से healing तभी होगी जब हम इस dissatisfaction को accept कर सके इस dissatisfaction को हम कैसे accept कर पाएंगे इस dissatisfaction को हम तभी accept कर सकते हैं जब हम narcissist के अंदर empathy नहीं होती है इस fact को accept कर पहें